नाम कल्पित मुद्गल है जैपुर राजस्थान का रहने वाला हूँ और उमर 11 साल है मेरी मतला पेश करता हूँ कि तेरे सिवा मुझे कोई गवारा नहीं तेरे सिवा मुझे कोई गवारा नहीं पर मेरी मां से जादा कोई प्यारा नहीं तेरे सिवा मुझे कोई गवारा नहीं पर मेरी मा सजादा कोई प्यारा नहीं अपने खुदा की आख में आसू दे दूँ अभी इतना भी में कोई वेचारा नहीं अपने खुदा की आख में आसू दे दूँ अभी इतना भी में कोई वेचारा नहीं मैं हस्ता रहूं तू बस रोती रहे मैं हस्ता रहूं तू बस रोती रहे यार इससे बहतर तो कोई नजारा नहीं मैं हस्ता रहूं तू बस रोती रहे यार इससे बहतर तो कोई नजारा नहीं कोई आखिर क्यों यकीं करे उस पर कोई आखिर क्यूं यकी करे उस पर वो तो अपनी मा का ही दुलारा नहीं कोई आखिर क्यूं यकी करे उस पर मुझ पर इल्जाम है मैं किसी को प्यार नहीं देता मुझ पर इल्जाम है मैं किसी को प्यार नहीं देता मौलत खुदा देता है जमिदार नहीं देता, मैं तेरी तुलना फूल से करूँ, ये तो गलत है जाना, फूल मुर्जाता है, मार नहीं देता। हुआ देता, मार को दोक्टर ने भोला कि जो सबसे जादा पसंद है, वो बता दो इसको। तो एकी छीज़ का शौक है वह κोंधिका ले ख Tschal ले गए पहली बार है कि अबwritten के अब अबना लिकिन घ ह्जस वहां वह इक लिखा कि वहां कोई किसी को परेशान नहीं करता वहां को बुंध हो या बर्फ पडे बारिश की बूंद हो या बर्फ पड़े मगर वो किसी को लोहो लोहान नहीं करता कोई भी मजबूरी आन पड़े उसके सामने कोई भी मजबूरी आन पड़े उसके सामने मगर वो किसी घर को मकान नहीं करता उस शेयर की हवा में ही कुछ ऐसी खुश्बू है वहां जो काम बूरह करता है वो नाजवन नहीं करता उस शहर के हवा में ही कुछ ऐसी खुश्बू है वहाँ जो काम बुढ़ा करता है वो नौजवान नहीं करता जिंदगी का यही उसूल है माल लो यारो जो सितम अपना करता है वो महमान नहीं करता जिंदगी का यही उसूल है माल लो यारो आजकल हमें कोई अच्छा नहीं लगता जो जखम ना दे वो अपना नहीं लगता मैं चांद तारे सब तोड़ लाँ तेरे लिए क्या करूं पर तू मुझे सच्छा नहीं लगता चांद तारे मैं सब तोड़ लाँ तेरे लिए पर क्या करूं तू मुझे सच्छा नहीं लगता नशा खूब नशा किया खुद को फूंक दिया नशा खूब नशा किया खुद को फूंक दिया सितम देखो तू मुझे फिर भी दूसरा नहीं लगता नशा खूब नशा किया खुद को फूक दिया सितम दिखो तु हमें फिर भी तूसरा नहीं लगता कि शेर बहुत करीब है मेरे यह जो गजला और याक्री गजला में हाथ को लोगों के सामने पेश कर देख ऐसा है कि उससे बिछड़ने के अगले पल ही मर चुका हूँ मैं दिवाली पर भी घर की रोशनी कम न थी पता लगा मनूसियत था कल ही मर चुका हूँ मैं और यह सुनकर फूट फूट कर रोने लगा मैं यह सुनकर फूट फूट कर रोने लगा मैं जिनको दिल से चाहा उनके लिए इतनी जल्दी मर चुका हूँ मैं और यह सुनकर फूट फूट कर रोने लगा मैं जिनके एक यार ये आखरी गजल थी वैसे दो लेकिन एक याद आगे ये भी पढ़ते पढ़ते और वो सुनाना बहुत जरूरी है ऐसा है कि तेरा दिल बहुत खुशी से रह रहा है ना तेरा दिल बहुत खुशी से रह रहा है ना क्योंकि मेरा आँखों से खून बह रहा है ना उसे सुकून मेरी मौत से मिलेगा तेरा दिल तुझे यही कह रहा है ना तेरा दिल इसलिए भी आजकल बहत खुश है तेरा दिल इसलिए भी आजकल बहत खुश है तेरा दर्द मेरा जिस्म सह रहा है ना तेरा देन इसलिए भी आजकल बहुत खुश है कि तेरा दर्द मेरा जस्म सहरहा है ना शुक्रिया बहुत शुक्त तो अगर आप लोगो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए, कमेंस में हमें बताइए कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा and don't forget to subscribe the channel कि करके खक्ली आपको कि कले when, क क में बताए लिए, क्यात् थ men watt कि कि क दून खमार वीडियर कीजिए एवीडियो वीडियों प्सेलियों, व्हिके उसकेटों का बहुत है ऐभ लिगका प्सक्रियों, ञод कि को ? वै कि कि वा पन